Hello very good morning to all सभी को नमस्कार। तो ये आगे अपनी सीरीज में अगला पार्ट है सेशन नंबर 22 जो भी सवाल हम डिस्कस कर रहे हैं उन सभी की जो पीडीएफ है वो आपको अपने Telegram Channel पर मिल जाएगी। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। चलिए, तो ये सवाल उन स्टूडेंट्स के लिए भी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं जो आगे कोई भी एग्जाम देने वाले हैं या फिर किसी भी चैप्टर को अगर आपने पढ़ा हुआ है तो आप इन सवालों को ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको मेरा पढ़ाना समझ में आता है, अच्छा लगता है और आप तैयारी शुरू करने वाले हैं, then you should go for Unacademy plus subscription. उसकी जो बेस्ट बात यह है कि आप सिंगल एक फीस में सभी एजुकेटर से, ये जितने भी दिख रहे हैं प्लस और भी काफ़ी सारे एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं, सबसे पढ़ सकते हैं। बट सबसे आपको पढ़ना नहीं है। आपको हर सब्जेक्ट के लिए मैक्सिमम मेरे हिसाब से दो एजुकेटर्स को शॉर्टलिस्ट करना चाहिए। मेनली आप किसी भी एक से पढ़िए, उनसे अगर कोई एक टॉपिक समझ में नहीं आता तो आप दूसरे एजुकेटर से उस टॉपिक को क्लियर करके वापस आ सकते हैं, ठीक है। हर एक एजुकेटर का अपना एक रेफरल कोड या अनलॉक कोड होता है। मेरा रेफरल या अनलॉक कोड Dixit Sir है। अगर आप वो कोड यूज़ करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और जो हमारी प्रोफाइल है वो आगे बढ़ेगी, ठीक है। तो अभी जो है एक साल की जो फीस है, this is ये विदाउट विद डिस्काउंट, ठीक। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखो ये आपके सामने सवाल है, चार आपके पास ऑप्शंस है। आप एग्जाम में जाएँगे तो आप कौन सा आंसर टिक करेंगे फटाफट से बताइए। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपके कितने नंबर आए इस पेपर में, ठीक है। जितने भी सवाल हैं उसमें 10 सवाल हैं, 7 सवाल हैं, जितने भी हैं, तो आपको बताना है सिक्स बाई सेवन या कितने आपके नंबर आए, ठीक है। एक सवाल एक नंबर का। आ जाइए, देखिए कह रहा है कॉस थीटा इंटू में सेक 23 बराबर 1, तो बताइए थीटा की वैल्यू कितनी होगी। तो जल्दबाजी में हम कभी कभी क्या करते हैं, जैसे मैंने देखा cos theta sec theta sum कितना होगा, 90 होगा। कुछ भी हो सम कितना सोचते हैं हम, 90। तो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है कि आपने 67 लगाया होगा, नहीं लगाया तो बहुत बढ़िया बात है। देखिए cos theta into sec theta हमेशा 1 होता है, यानी कि अगर ये 23 है तो ये भी 23 ही होगा। सेक का उल्टा क्या होता है, कॉस होता है। आसान सा सवाल था। चलिए अगला सवाल, वीडियो को पॉज करिए, सवाल को फटाक से देखिए क्या आया आंसर। आंसर आया 1। कितनों ने मारा 1 भाई, बताना है सबको अपना स्कोर। तो जैसे मैंने देखा sine square plus cos square, मेरे मन से आया भाई यार ये तो 90 सम हो रहा है, आंसर 1 ही होगा। ये जो ट्रिगो और अलजेब्रा में 1 और 0 वाले आंसर्स है ना, अधिकतर होते तो हैं, लेकिन हर सवाल में गलती से उनको नहीं लगा देना है कि भाई यार यार 1 ही होगा। थोड़ा सा देखोगे आप तो आप ये पाओगे कि साइन स्क्वायर 21 है, यहाँ पर कॉस स्क्वायर 69 है। अगर इस कॉस स्क्वायर की जगह लिखा होता साइन स्क्वायर 69 तब ये बात सही होती, क्योंकि साइन स्क्वायर कन्वर्ट हो जाता कॉस स्क्वायर 21 में, बात सही है। और फिर sine square 21 plus cos square 21 हमारा हो जाता 2, लेकिन यहाँ पर नहीं होगा, सॉरी 2 नहीं 1।
लेकिन यहाँ पर नहीं होगा। यहाँ पर क्या होता करेक्ट आंसर, या तो होता यहाँ पर twice of twice of sine square 21 या फिर ट्वाइस ऑफ कॉस स्क्वायर 21। ये इस सवाल का करेक्ट आंसर होगा, यानी नन ऑफ these. एक बात याद रखना, जब भी आप एग्जाम देने जाएँगे उससे पहले मॉक टेस्ट तो बहुत सारे देंगे, मॉक टेस्ट देने से ही ये गलतियाँ सही होंगी। एग्जाम में वो सवाल गलत होने वाले हैं जो हमें पक्का श्योर है इसका तो ये होगा, ये तो आसान सा सवाल है, क्योंकि आसान सवाल को हम ज़्यादा ध्यानपूर्वक नहीं पढ़ेंगे। वो लगेगा कि अरे ये, ये नहीं, ये तो ये वाला ही सवाल है जो मेरा देखा हुआ है, ये सवाल हम वैसा समझ जाते हैं। ठीक है, तो इन चीज़ों पर काम करना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। चलिए टेन स्क्वायर थीटा प्लस यहाँ पर कर लीजिए sec square theta, tan square theta plus sec square theta की वैल्यू अगर सात बटे बारह है तो बताइए टेन की power four theta minus sec की पावर फोर थीटा की वैल्यू कितनी होगी। पहले कब कई बार एसएससी इस सवाल को पूछ चुकी है, ठीक है, कई बार इस सवाल को पूछा जा चुका है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। बहुत चांसेस हैं कि आप में से कईयों ने इसका आंसर सेवन बाई ट्वेल्व टिक कर दिया होगा, क्योंकि अभी तक ये सवाल जब भी पूछा गया है तो आंसर पॉजिटिव ही आया है, लेकिन इस केस में आंसर आ जाएगा माइनस का सेवन बाई ट्वेल्व। एक ऑप्शन देना चाहिए था माइनस का सेवन बाई ट्वेल्व, अदरवाइज फिर से यहाँ पर नन ऑफ these हो जाएगा। वैसे एक माइनस सेवन बाई ट्वेल्व दे देंगे, एक सेवन बाई ट्वेल्व। रीजन समझ में आ रहा है। ये आपको दिख रहा है A square plus B square, ये आपको दिख रहा है A square minus B square. ये क्या टेन स्क्वायर थीटा का स्क्वायर माइनस में सेक स्क्वायर थीटा का स्क्वायर, यानी ये हो जाएगा आपका टेन स्क्वायर थीटा का स्क्वायर माइनस में सेक स्क्वायर थीटा का स्क्वायर, यानी टेन स्क्वायर प्लस में सेक स्क्वायर इंटू में टेन स्क्वायर माइनस में सेक स्क्वायर। ये वैल्यू आपको सेवन बाई ट्वेल्व गिवन है। अधिकतर जब वो सवाल पूछेगा तो आपसे वो सेक स्क्वायर मतलब सेक की पावर फोर माइनस टेन की पावर फोर पूछता है, लेकिन अब ये पूछ लेगा। देखो अब एसएससी के पास सवाल नहीं बचे, एसएससी पकड़ो, टीसीएस पकड़ो, कुछ भी, अब वो उन्हीं सवालों को ट्विस्ट कर रहे हैं। देखो आप कई सारे सवाल में एक, एक और सवाल था, वो भी हम शायद अगले सेशन में देखेंगे, वहाँ पे नन ऑफ these था, ठीक है। तो इस तरह के सवालों में वो बैंकिंग की तरह ही घुस रहे हैं कि none of these can't be determined. तो आप ऐसे नहीं कह सकते कि नहीं भाई उसका नन ऑफ these तो हो ही नहीं सकता। तो ये माइनस वन आ जाएगा। आपको पता है sec square theta minus tan square theta one होता है, one plus tan square theta sec square theta, यानी कि टेन स्क्वायर में से सेक स्क्वायर माइनस करोगे तो माइनस का वन आएगा, यानी इसका आंसर होता है माइनस का सेवन बाई ट्वेल्व। क्लियर है? आ जाइए ये भी जो है एक फेवरेट सा ही सवाल है, आना चाहिए। ज्योमेट्री अगर आप में से किसी ने भी पढ़ी है, इस सवाल को छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। देखिए भाई सवाल को, देखो सवाल कह रहा है कि अगर if medians of a triangle have length 18, 24 और 30, तो बताइए क्या होगा एरिया किसका, ट्राइंगल का। तो यहाँ पर आपको तीन और चार याद है क्या कि यार कहीं तो तीन आता है कहीं चार आता है। Thrice of something is equal to four times of something, मतलब कि साइड के स्क्वायर का सम, साइड के स्क्वायर का सम फोर टाइम्स ऑफ मीडियन के स्क्वायर का सम। दो प्रॉपर्टीज है यहाँ पे, बेसिकली तीन होती है, ठीक है। यहाँ पर एक क्या प्रॉपर्टी होती है, थ्राइस ऑफ स्क्वायर किसका, साइड का और उनका सम बराबर फोर टाइम्स ऑफ स्क्वायर किसका, मीडियन का, उसका सम बराबर होता है। और दूसरा, क्योंकि यहाँ पर आपने, मैंने क्या बोला, साइड का स्क्वायर, जैसे मतलब ए साइड है तो A square plus B square plus C square बराबर मीडियन वन का square plus median two plus median three का स्क्वायर। अब स्क्वायर का मतलब एक तरीके से एरिया ही तो हो गया भाई, सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया, एरिया ही तो है। तो यानी कि thrice of area of triangle is equal to four times of area of triangle made by medians, made by medians. अब कंफ्यूजन कहां पर आती है कि तीन और चार को हम कभी-कभी भूल जाते हैं, यार तीन कहां लिखूं चार कहां पे लिखूं। तो इसका एकदम आसान सी बात को समझिए, मैंने आपको ये कहा कि ये कि इक्विलेटरल ट्राइंगल है। याद रखने का तरीका बता रहा हूं कि यहाँ पे चार यहाँ पे तीन ना हो जाए, कैसे याद रखेंगे समझिए। ये एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है जिसकी साइड ए है। मैंने आपसे पूछा बताइए इस ट्राइंगल में, इस ट्राइंगल में अगर मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, ऑल्टीट्यूड ड्रॉ कर दिया, मीडियन ड्रॉ कर दिया, सब कुछ एक ही है। मैं कह रहा हूं बताओ ये मीडियन की लेंथ बड़ी होगी या इस साइड की लेंथ बड़ी होगी? तो आपको ये तो बहुत आसान है, सीधी बात, ये हाइपोटेनिस है, ये मीडियन है, तो डेफिनेटली हाइपोटेनिस ही बड़ा होगा। अदरवाइज देखो ये ए है, ये कितना होगा, root three by two A, यानी one point seven three two divided by two, तो वो तो वन से छोटा ही हो रहा है, यानी कि ये ए है तो ये उससे छोटा है। यानी कि साइड बड़ी होती हैं और मीडियंस छोटे होते हैं, तो उनका एरिया का भी कुछ ऐसे ही होगा कि ट्रायंगल का एरिया बड़ा होगा और मीडियन वाले का एरिया छोटा होगा। यानी कि छोटे वाले को या बड़े वाले को छोटे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, छोटे वाले को बड़े से करेंगे, तभी तो बराबर हो सकता है। अगर मैंने फोर इंटू में area of triangle is equal to thrice of area of triangle made by medians कहा, तो भाई छोटे को छोटे से कर रहे हो, बड़े को बड़े से कर रहे हो, तो, तो और डिफरेंस आ जाएगा, नहीं आ जाएगा। इस तरीके से याद रख सकते हो। यहाँ पर कुछ भी नहीं था सवाल में, केवल फॉर्मूला में वैल्यू पुट कर देनी थी और ये देखना है कि यार ये ट्राइंगल कैसा होगा। क्या ये ट्राइंगल छह से मैंने काटा, छह तिया अट्ठारह, सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव या थर्टी, क्या ये ट्रिपलेट नहीं है? बिल्कुल ट्रिपलेट है थ्री फोर फाइव यानी कि एरिया ऑफ़ ट्राइंगल निकालना मेरे लिए आसान हो गया। हाफ़ इंटू में बेस इंटू में हाइट ये हो गया एरिया ऑफ़ ट्राइंगल ये कौन सा triangle triangle made by medians तो इसका फोर टाइम्स बराबर होगा thrice of area of triangle area of triangle पूछ रहा है तो वो थ्री यहाँ पर आ गया। दैट्स ऑल अच्छा क्या हो सकता था? ये हो सकता था कि यार ये वाला जो ट्राइंगल है इक्विलेटरल हो सकता था। इक्विलेटरल नहीं हो रहा तो हो सकता है कि भाई ये वाला ट्राइंगल जो है आइसोस्ले अपना स्केलन ट्राइंगल हो जाए आइसोस्लेस भी हो सकता है। स्केलन ट्राइंगल होता तो हम हीरोन्स फॉर्मूला से ट्राइंगल का एरिया निकाल लेते, और कुछ दिक्कत समस्या नहीं है, ठीक है? तो थ्री टू जा सिक्स सिक्स थ्री जा एटीन और चार तिया बारह बारह चौक अड़तालीस, बारह दूनी चौबीस और चार अट्ठाईस, ठीक है? So the answer is two eighty eight clear है भाई सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं। इस सवाल को देखिए, वीडियो को पॉज करके एक बार सवाल को ट्राई करिए। क्या कह रहा है? Two smaller circles touch a large circle internally. Internally फटाक से बात करते हैं, सर्कल टच होते कैसे हैं? इसको कहते हैं इंटरसेक्ट करना, ठीक है? इसको कहते हैं टच करना एक्सटर्नली, इसको कहते हैं टच करना इंटरनली, ठीक है? बात समझ में आ रही है? एक पॉइंट पे टच कर रहे हैं तो एक्सटर्नली, एक पॉइंट पे अगर टच कर रहे हैं अंदर है तो इंटरनली, और अगर एक दूसरे को काट रहे हैं, प्रतिच्छेदित कर रहे हैं तो उसको कहते हैं इंटरसेक्ट करना। क्लियर है? दो पॉइंट पर। चलिए, तो ये सवाल कौन सा, ये कह रहा है दो छोटे सर्कल हैं जो कि टच करते हैं एक बड़े सर्कल को internally and pass through the centre O of the larger circle. अब यहाँ पर समझने वाली बात ये थी कि अगर ये मैंने एक बड़ा सर्कल बनाया, बीच में इसका सेंटर है, दो सर्कल हैं जो कि इसके सेंटर से पास कर रहे हैं इंटरनली, इसका कहने का मतलब ये है कि यार ये दोनों, अभी आपको फिगर में थोड़ा सा अजीब सा दिख रहा है, समझ पा रहे हो ना, ये दोनों सर्कल का रेडियस जो है वो बराबर है, ठीक है, और ये बड़ा सर्कल है, इस तरीके से फिगर बन गया। कह रहा है if the diameter of the bigger circle is 28 then what is the area of the bigger circle which is not enclosed by the two smaller circles. यानी कि आपको बताना है ये वाला एरिया, वो एरिया जो ये दो छोटे सर्कल टच नहीं कर पा रहे हैं। बात सही है भाई। तो यानी अब मैं आपसे पूछूँ यार क्या करना है, तो आपको बड़े वाले सर्कल में से ये दो छोटे वाले सर्कल का एरिया माइनस कर दो, यानी कि देखो कॉमन जरूर लीजिए, pi r square minus pi r square minus pi r square, तो माइनस का टू पाई आर स्क्वायर हो गया। तो बड़े वाले सर्कल का एरिया कितना, पाई, पाई कॉमन ले लेते हैं, रेडियस कितना है, डायमीटर है 28, तो यार इसका रेडियस कितना हो गया 28 का आधा यानी कि 14, तो ये हो गया पाई इंटू में 14 का स्क्वायर माइनस इसका रेडियस कितना है, ये पूरा 14 है, तो ये हो जाएगा 14 का आधा यानी कि 7, तो पाई कॉमन ले चुके हैं 7 का स्क्वायर और फिर से 7 का स्क्वायर, तो मैं इंटू में 2 कर देता हूँ, ठीक है। ये हो गया 49 का डबल 98, ये हो गया 196, 196 माइनस में अपना 98 इज 98, और 98 इंटू में पाई मतलब कि 22 बाई सेवन, सात से कट रहा है क्या, सेवन वन जा सेवन और सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फोर्टीन इंटू में ट्वेंटी टू, तो फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, यानी कि एट जीरो थ्री, तीन सौ आठ इज द करेक्ट आंसर.
क्लियर है सभी को? पक्का? चलिए, समझ में आ रहा है तो लाइक कर देना सेशन को, ठीक है? हाँ लाइक वाइक तो ठोक पीट दिया करो, ठीक है? एक लाख मिलते हैं एक लाइक के। जल्दी से बताओ इस सवाल को। What is the simplified value of this देखो यार, इस सवाल को देखो, मैं हमेशा कहता हूँ कि आपको जो चीज क्लिक कर जाए पहले वैसे उठा दो। अगर आप इसको ट्रेडिशनल मेथड से देख पा रहे हो तो आपको दिख रहा है ये A cube minus B cube, क्या दिख रहा है? A cube minus B cube. तो A cube minus B cube बराबर A minus B divided by, ये तो है ही, ये तो कट जाएगा, मतलब इनटू में A square plus B square plus A B, ठीक है, इतना आ गया। ये वाला पार्ट तो नीचे वाले से कट ही जाएगा। आगे कह रहा है minus twice of tan square, तो ये प्लस का टेन स्क्वायर है तो ये एक माइनस का टेन स्क्वायर आ जाएगा, और ये माइनस का सेक एक्स है, प्लस का सेक एक्स से कट जाएगा, यानी आंसर आ गया आपका sec square x minus tan square x. और आप सभी ये बात जानते हैं कि यार ये तो आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी पे फोकस करना है। मैं आपको बता रहा हूँ ट्रिगो के सारे सवाल अगर आपको कर रहे हैं ना, 95% सवाल आपके फटाक से हो जाएँगे, ज़्यादा दिक्कत परेशानी नहीं होगी। आपको ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज याद होनी चाहिए, वैल्यू पुटिंग की आपने काफ़ी सारी प्रैक्टिस करी हो, ठीक है, उसके बाद आपको आइडेंटिटीज याद हो और आपको ये पता हो कि कहाँ पे कौन सा, मतलब खैर कौन से क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव नेगेटिव होता है, वो तो वैल्यू निकालने के लिए है। और लास्ट एक आ जाता है आइडेंटिटी हो गया और हो गया 90 माइनस थीटा, कौन किसमें कन्वर्ट होता है, इससे ज़्यादा बाहर कुछ है ही नहीं। फालतू में sine two theta cos two theta sine A minus B, कुछ उस, उस पर जाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। 95% ऑफ क्वेश्चंस आप देखोगे आपके यहाँ से बनेंगे, ठीक है। चलिए दूसरा, अगर मैं आ जाऊँ यार, यहाँ पर वैल्यू सारी मेरे को क्या दिख रही है कि यार ये तो value zero two minus one one, यानी यहाँ पर मैं थीटा की वैल्यू कुछ भी पुट कर सकता हूँ बशर्ते आंसर अनडिफाइंड फॉर्म में ना आ जाए। देखिए अब यहाँ पर क्या पुट करें भाई, मेरे को तो मन है कि कैसे भी जीरो करो तो पहले ज़्यादा से ज़्यादा उतना अच्छा है। अच्छा सेक मतलब कि, सेक मतलब कि जीरो पे सेक जीरो वन होता है। अच्छा ये जीरो पे ये तो खत्म, जीरो पे ये भी खत्म, तो ये हो गया one by one one minus यहाँ पर कितना ये, ये हो गया अपना जीरो, तो आगे कितना माइनस, अच्छा minus sec x tan x भी था आगे, ठीक है, minus sec x tan x था, तो माइनस टेन एक्स तो जीरो ही हो गया, तो आगे ही हो गया जीरो, ठीक है, यानी वन ही हमारा आंसर आ गया। अच्छा सॉल्व करते टाइम फिर कुछ छोड़ दिया था क्या, एक सेकंड दीजिएगा। ये आ गया अपना सेक थीटा माइनस में टेन थीटा माइनस तो उससे तो ये कट ही गया। उसके बाद ऊपर बच क्या रहा है? ये बच रहा है सेक स्क्वायर प्लस में टेन स्क्वायर प्लस में sec theta tan theta minus में टू टेन। अच्छा तो ये देखा ही होगा ना फिर सेक एक्स टेन एक्स, ये देखा ही होगा, ठीक है। मेरे को लगा कि ये देखा ही नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एवरेज का है ये अगला सवाल, कैसे करते हैं? ट्रेडिशनल तरीका है, बट मैं कहूँगा कि एवरेज के सवालों को कोशिश करिए एलिगेशन से करने की। क्या कह रहा है? अब बैट्समैन स्कोर्स कितना? 111 इन टेंथ मैच, दसवें मैच में एक आदमी जो है, एक प्लेयर जो है 111 रन बना रहा है और इसकी वजह से उसका एवरेज पर मैच पाँच से इंक्रीज हो जा रहा है, ठीक है। तो बताइए उसका एवरेज कितना होगा दसवें मैच के बाद, ठीक है। तो नौ मैच में उसने कुछ रन्स का एवरेज बनाया, इतने रन उसका एवरेज था। उसके बाद जो दसवां मैच है उसमें उसने 111 रन बनाए। और अगर मैं आपसे पूछूँ कि अब उसका एवरेज कितना बढ़ा, तो सवाल कह रहा है कि पाँच बढ़ गया, अब उसका एवरेज हो गया एक्स प्लस पाँच। यार ये बताओ जरा रुक के कि ये एक्स प्लस पाँच क्या है, तो आपको कि एक्स प्लस पाँच जो है दस मैचेस का एवरेज है, ठीक है। बड़ा माइनस छोटा करा कितना आ गया? पाँच। एक रेशियो की वैल्यू पाँच, तो नाइन की वैल्यू कितनी? Forty five. अब इससे बड़ा ये है तो इससे ये बड़ा होगा, यानी कि अगर मैं इसमें से ये माइनस कर दूँगा तो 45 आएगा, इसमें से मैं ये माइनस कर दूँगा तो 45 आएगा, यही कंसेप्ट है। अब एक बात सोचो कि मैं x की वैल्यू क्यों निकालूं, मुझे तो केवल x plus five बताना है, तो सीधे इस वाले पार्ट को राइट हैंड साइड में लेके जाते हैं, 45 को इधर ले आते हैं, तो 111 में से 45 माइनस होगा तो कितना, 11 माइनस पाँच इस छः, दस माइनस चार इस छः, तो आंसर आ गया अपना 66 is the correct answer. Clear है भाई सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए देखिए ये सवाल देखिए एपी से है। देखिए क्या कह रहे हैं सवाल, वीडियो को पॉज करके एक बार ट्राई करिए। देखिए सवाल कह रहा है what is the sum of the first 11 terms of an AP if the fourth term is 11 और सेवंथ टर्म जो है वो माइनस का 4 है। देखिए इलेवंथ टर्म का सम अगर मेरे को बताना है तो आप सभी जानते हैं n by two first term plus last term या फिर two a plus n minus one d. हम यहाँ आखिरी टर्म नहीं निकालेंगे, सीधे two a plus n minus one यानी इलेवन माइनस वन यानी टेन डी, हम ये फॉर्मूला यूज कर लेंगे, ठीक है। आगे कह रहा है कि फोर्थ टर्म हमारी 11 है, यानी कि तुरंत आपने समझ लिया कि यार a plus three D, एक कम कर देते हैं ना नंबर ऑफ टर्म्स में से, तो a plus three D की वैल्यू 11 है और सिक्स्थ टर्म सेवंथ टर्म जो है यानी a plus six D की जो वैल्यू है that is minus का फोर। अब क्या करें, दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, बड़ा माइनस छोटा कर दो तो छः में से तीन गया, ये तो कैंसिल आउट, छः में से तीन गया तो कितना आ गया three d is equal to, इसमें से गया तो माइनस का पंद्रह। आप ऐसे भी कर सकते थे, तीन में से छः डी माइनस करते तो माइनस का थ्री डी आ जाता और ये बराबर आता इलेवन माइनस माइनस फोर यानी कि फिफ्टीन। अब माइनस थ्री से उसको डिवाइड कर दोगे तो ये आपका ऑटोमेटिकली माइनस का पाँच आ जाएगा। यहाँ से भी वही आने वाला है, ये आ गया आपका माइनस का पाँच, यानी d की वैल्यू मेरी कितनी आ गई, माइनस का पाँच आगे। इस माइनस के पाँच को दोनों में से किसी भी इक्वेशन में पुट कर सकते हैं। माइनस पाँच यहाँ पुट करोगे तो हो गया माइनस का पंद्रह, जो कि वहाँ पे जाके प्लस करेगा तो हो गया ट्वेंटी सिक्स, यानी ये वैल्यू आ गई ट्वेंटी सिक्स, पहली टर्म आ गई ट्वेंटी सिक्स। तो छब्बीस इंटू में दो is fifty to, और फिफ्टी टू प्लस में माइनस का फाइव इंटू में टेन, यानी कि माइनस का फिफ्टी, तो ये कितना हो गया दो, और दो डिवाइडेड बाई दो इज एक, तो ग्यारह इंटू में एक, यानी कि आंसर होगा ग्यारह। देखिए आप में से कुछ ने ये भी सोचा होगा कि यार इलेवन बाई टू है, जहां तक ये वाला जो आंसर होगा ये टू से कटेगा, अगर नहीं कटेगा, नहीं कटेगा तो आंसर डेसिमल में होना चाहिए, जो कि है नहीं, ठीक है। यानी इलेवन इंटू में समथिंग होगा तो आंसर इलेवन से कटना चाहिए, तो इलेवन से कटने वाले इसलिए उसने दो ऑप्शन दे दिए। एग्जामिनर भी अब बहुत तेज हो चुके हैं, ठीक है। तो इसी के साथ जो है अपना आज का ये सेशन जो है ख़त्म होता है। आपको सेशन कैसा लगा कमेंट में लिख सकते हैं, नंबर कितने आए ये भी ज़रूर लिखना है, लाइक ज़रूर करिएगा अगर अच्छा लगा हो। जो डिसलाइक कर रहे हैं उनसे ये विनम्र निवेदन है कि फिर आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। चलिए भाई बाय।